वैसे तो इस chapter की हम लोग completely marking कर चुके हैं ठीक है बट फिर भी कुछ diagram based question तुम लोगों को मेरी board exams में पूछ ले तो एक बार उन diagram based questions की भी marking कर लेता है ठीक है diagram based questions की marking करने का मतलब यह होता है बुक में आपको जहां जहां diagram दिये हैं उन diagram से आपको कोई सवाल पूछना शुरू कर दे diagram को देखो और diagram से related सवाल बना ले जैसे की पहला diagram based question तो देखो यही हो सकता है इसको मैं D1 कर देती हूँ यह D1 मतलब क्या होगा आपको paper में ऐसा ही एक chart बनके आएगा आपको सिर्फ या तो yes no लिखना होगा या तो cross और right बनाना होगा या फिर आपको इस diagram को देखके classify करना होगा इस तरीके से कि यहाँ पे physical वाले लिखे यहाँ पे chemical वाले लिखे तो एक diagram based question यह हो सकता है ठीक है चो next में आते है next diagram based question page number 31 के top में जो यह diagram दिया है इससे बनाया जा सकता है इससे क्या बनाया जा सकता है diagram based question उससे बात करो इससे आपको बहुत सारी चीज़े पूछ लेगा जैसे कि question number 1 यहाँ से उसने create करके तुमको पूछ लिया यह वाला चार्ट इसम को यह इस तरीके से यह diagram बना देगा और यह data आपको given देगा यह data given होगा ठीक है यह data given होगा diagram आप लोगों को given होगा और इस chart को भरने को कहेगा कि इस chart को fill up करो यह एक particular activity based question आपके paper में पूछा जा सकता है कि अगर हम लोगों ने पहला वाला काम किया हमने क्या किया line stone लिया और line stone को अगर हम heat कर रहे हैं तो क्या कोई color change देखने को मिलता है क्या खेर line stone सफेद color का होता है originally और line stone के अंदर आपको कोई color change देखने को नहीं मिलेगा तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे no क्या कोई gas release होती है बिल्कुल line stone को अगर आप heat up करोगे तो line stone को heat करने से gas release होती है अब देखो अब कैसा है यहाँ पे total 5 cases दिये first, second, third, fourth, fifth और उन पाँचो cases के लिए यह आपको पूरा का पूरा चार्ट भरना है बट जरूरी नहीं है कि paper में जब आपको यह diagram based question आए तो आपको यह पाँचो के पाँचो दियो क्यों कोई 2 दे सकता है को Celsius को तीन दे सकता है हो सकता है पूरे पांच दे और हो सकता है कोई एक दे दै, जैसे इस diagram तो अगर बारे में पूछे तो पाचो का जवाब देना और जरूरी नहीं है ये लाइन स्टोन के वाज़ा है वो इन में से कुझ भी लिख सकता है ठीक है तो अगर लाइन स्टोन लैट से लिख कर आता तो क्या की लाइन स्टोन को तो बताईए कौन सी गयस निकलती है, तो आपे यस गयस निकलती है, कौन सी गयस निकलती है, क्या कोई temperature change होता है, नहीं आपे कोई temperature change नहीं होता, और यह कैसी reaction है, यह एक chemical reaction है, बराबर यह कैसी reaction है chemical, फिर वह आप से second point में क्या कह रहा है, कि आप zinc लो और zinc को copper sulfate के solution में डाल ठीक है यह diagram तो फिलाल limestone वाला था तो इससे क्या question पूछेगा इससे question number one पूछ लेगा आपसे क्या कोई color change हुआ तो आप जवाब दोगे कि yes or no है ना यह diagram two आपसे question question पूछ लेगा क्या कोई gas evolve हुई yes or no जवाब दो आप बोलोगे हाँ हुई तो आपसे बोलेगा उस gas का नाम बताओ तो आप नाम बताओगे फिर आपसे वो यह पूछ लेगा कि उस gas का test क्या होता है मैंने तुमको test बताया है ना उस gas का यहाँ पे कौन सी gas निकल रही है CO2 तो क्या तुमको CO2 gas का test बताया है हाँ तो तुमसे test पूछ लेगा CO2 gas का फिर उसी particular test का ठीके reaction पूछ लेगा explain test with help of reaction तो जब मैंने तुमको test पढ़ाया था जिस video में test पढ़ाया है उस test में वाँ पे reaction भी लिखकर दिखाईए तो वो वाला test लिखो यह भी पूछ लेगा ठीके तो second वाला देखो मैंने इसलिए इस activity को अभी तक बचा के रखा था कि पूरा chapter पढ़ने के बाद तुमको अब इतनी समझ तो आई गई है कि zinc में अगर copper sulphate डालेंगे तो यह एक single displacement reaction का example है और यहाँ पे product क्या बनेगा यहाँ product बनेगा ZNSO4 और जो CUSO4 है वो कौन से color का होता है blue और ZNSO4 कौन से color का होता है colorless इसका मतलग क्या यहाँ पे color change हुआ yes यहाँ पे color change हुआ blue से कहाँ पे चलेगा है colorless में चलेगा है तो कल को इस तरीके की statement लिखकर दे रहेगा और बोल कौन से color change हुआ तो आप बोलोगे blue to colorless है ना आपको पहला question किसके बार में पूछेगा color के change के बारे में पूछ लेगा दूसरा question वो पूछेगा कि why बताईए color change क्यों हुआ तो यह चीज अगर मैं तुम्हें chapter की starting में पढ़ा देती तो तुम्हें समझता क्या कि displacement क्या है य so 4 is colorless फिर question number 3 में तुमको यह पूछ लेगा क्या कोई gas evolve हुई तो नहीं यहाँ पे कोई gas evolve नहीं हुई क्या temperature change हुआ तो मैं तुम्हें बता दू कि displacement and double displacement में temperature change हो जाता है बलकि temperature आप लोगों का increase होता है और यह displacement reaction है तो यह भी एक कैसा होगा chemical change होगा तो question यह point number 2 है इस point number 2 से 3 questions create किये जा सकते है पहला color change हुआ की नहीं हुआ हुआ तो इसका reason समझाओ तीसरा आपसे यह पूछेगा क्या कोई gas निकली चौथा आपसे यह पूछेगा क्या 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 temperature में change आया पांच वह यह पूछेगा क्या reaction physical है कि chemical है ठीक है फिर उसक इसको BASO4 के साथ reaction करवाओ और बोल रहा है कि बताओ क्या हुआ क्या कोई color change हुआ तो तुम्हें पता है कि एक double displacement reaction है double displacement reaction में PPT बनेगी है ना PPT बनेगी तो यहां पे yes PPT बनेगी पहली बात तो यहां products क्या बनेगे तुमको जितनी chemistry सिखाई है उसके basis पे अप तुम यह ब CRO4 यह BACRO4 आप लोगों का कौन से color का होता है yellow color का होता है notes में लिख लेना तो यहां पे आपको कौन सी color की PPT मिलेगी yellow color की PPT मिलेगी अब वो पूछेगा why yellow color की PPT क्यों बनी तो तुम उसको समझाना की reaction between K2CRO4 and BASO4 is a double displacement reaction and in this reaction BACRO4 is formed which is yellow in color so therefore in this reaction are yellow PPTs क्या कोई gas निकली नहीं double displacement पे gases नहीं निकलती है यह आज रखना जागत है क्या कोई temperature में change हुआ बिलकुल चाहें आप displacement पड़ो या चाहें आप double displacement पड़ो temperature जो होता है वो increase हो जाता है यह कैसा reaction है यह एक chemical reaction है इसका नाम क्या है यह double displacement है उपर वाला क्या था single displacement था उसके उपर वाला क्या था वो decomposition था thermal decomposition था बलकि वो तो है ना आपसे अलग अलग नाम भी पूछ सकता है reaction के चौथे में क्या बोल रहा है एन ए टू सी ओ थरी की reaction करो सी ए सील टू के साथ बोलो क्या होगा तो देखो यह भी एक double displacement reaction होगी chemical इसमें भी temperature increase होगा और जैसे कि मैंने बताया double displacement में gas नहीं निकलती प्रोड़क क्या बनेगा वस इतना बताओ तो इन दोनों के बीच में reaction करवाओ बोलो क्या बनेगा प्रोड़क बनेगा NACL नमक और दूसरा बनेगा CACO3 CACO3 मतलब चुना जो की क्रीस कलर का होता है white त उसके बार बोला है कि थैलिक एन्हाइड्राइड लो एक evaporating dish में देखो थैलिक एन्हाइड्राइड का मैं तुम्हें formula बता सकती हूँ तो कि मैंने खुद पढ़ाई chemistry में आगे भी की है 12th को मैं chemistry बढ़ाती हूँ बट तुम लोगों को अभी ये तक नहीं पता है कि थैलिक मतलब क्या एन्हाइड्राइड मतलब क्या ये organic chemistry का पार्ट है तो और अगर मान लेते हैं मैं तुम्हें इसी particular 10th के syllabus में अगर IUPAC nomenclature आगे जाके सिखाती भी होना तो भी उसमें एन्हाइड्राइड कहीं नहीं आता है आपके syllabus में नहीं है एन्हाइड्राइड तो ये currently हम लोग ठैलिक एन्हाइड्राइड के बारे में कोई बात नहीं कर रहे हैं आप ठैलिक एन्हाइड्राइड को बस इतना मान के चलो कि जैसा आप लोगों के पास हो नक्थिलिन बॉल्स होती है या कपूर होता है कैसा वो उड़ जाता है ये बस वैसा ही है ठीक है तो इसमें आपको कोई color change नहीं दिखना कोई gas release नहीं होती कोई temperature में change देखने को नहीं मिलता और ये एक कैसी reaction है ये एक physical reaction है तो अभी तक हमने total कितने questions मांक कर लिये तीन question एक first page से table एक second page का table और एके third page का diagram सीधना diagram बनाके देगा और इस तरीके के आपको 4 questions पूछ लेगा ठीक है छलो next में आते हैं इस page में तो कोई diagram नहीं है इस page में हाँ page number 33 इसमें आपको diagram है बलकि ये diagram आपको 9th standard की science की book में भी था अच्छा इस diagram के बारे में तो मैं already तुम लोगों को जब मैंने पहले वीडियो बनाया था तो मैं already बता चुकी हूँ कि इस diagram से कैसे कैसे question आ सकते हैं है ना इस diagram से कैसे कैसे question आ सकते हैं जैसे मैंने क्या लिखा था मैंने पहले लिखा था can you relate this activity with which law तो यहाँ पे आप पूस बता सकते हो कि law of conservation of mass represent above activity in form of equation तो यह equation लिखोगे इस तरीके से आपको पूछ सकता है बराबर अच्छा दन यह इस तरीके की चीज आपको यहाँ पे पूछ लेगा तो यह मैं already mark करा चुकी हूँ अच्छा दी 5 यह diagram based question आ सकता है बट जरूरी नहीं है कि यही elements पेपर में भी लिख करा है कुछ भी हो सकता है तो खेर इसको मैं diagram based question में नहीं मानती हो बट स्टिल तुम्हें balancing आती है ना बस यह वही चीज है यह diagram based number 5 हो जाएगा और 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 फिर आजो page number 37 में page number 37 में आप लोगों को जो यह दिया हुआ है system इस system पे आपको question पूछा जा सकता है और यह काफी important है सबसे पहला question यहाँ से अगर कोई तुमसे पूछेगा तो वो तुमसे यह पूछ लेगा इस activity में क्या हो रहा है मतलब explain this activity इस activity को explain करो तो मैं अभी answer लिख कर नहीं दे रही हूँ क्योंकि में पाद जगात का मैं मैं orally बोल रही हूँ और उस orally बोलने वाली चीज़ को तो मैं अपने copy में लिखना है क्या लिखोगे in this activity we are heating calcium carbonate CACO3 in a closed test tube ठीक है बराबर उसके बाद point change करके लिखना during this heating CO2 gas is evolved अभी अभी मैंने बताया था जब जब हम CACO3 को heat करते है CO2 gas evolved होती है CO2 gas is then ठीक है is then taken into a bent test tube मतलब जो CO2 gas evolved हो रही है उसका हमने bent test tube में ले लिया and then it is next point में लिखना third point में CO2 gas is then given to the another test tube containing lime water इस तरीके से आपने explain कर दिया activity question number 2 में ये पूछा जाएगा write chemical equation chemical equations which is occurring in both test tube मतलब दोनो test tube में जो जो chemical reaction हो रही है उसकी reaction लिखकर दिखाओ इस तरीके का कुछ पूछ लिया तो पहली वाली में तो हम लोग simply CaCO3 को heat करना है तो ये वाली आप लिखोगे test tube number 1 के लिए है ना और test tube number 2 में क्या हो रहा है test tube number 2 में जो CO2 gas है वो lime water से combine हो रही है lime water मतलब CaOH whole twice 2 और combine होके क्या मनाता है CaCO3 plus H2O balance तुम कर लेना ये test tube number 2 के लिए है इस तरीके से चीज़े पूछ लेगा question number 3 इसी activity से तुमको पूछ लेगा what observation या मतलब इस particular activity में आपकी क्या observation है आपसे इस तरीके की चीज़ पूछ लेगा तो आपको याँ पे answer क्या देना है कि lime water turns milky ठीक है कि जो second test tube में in second test tube आप लगे तो test tube को नाम दे देना in second test tube lime water turns milky ये इस तरीके से पूछ लेगा question number 4 में आपसे वो ये पूछेगा explain your observation आप अपनी observation को explain करिए कि आखिर ऐसा क्यों हुआ lime water क्यों milky turn हुआ तो इसका answer क्या लिखोगे कि the CO2 gas ठीक है which was coming from test tube number A mixes with the lime water and from calcium carbonate which is white in color so therefore lime water becomes milky ये ऐसा लिखोगे ठीक है उसके बाद question number 5 आपसे ये पूछ लेगा कि in test tube number 1 ठीक है test tube number 1 which chemical reaction occurs ठीक है तो आप आप लिखना thermal decomposition तो ये हो गया हम लोगों का diagram number 5 से पूछे जाने वाला question खेर आगे move करते है और क्या पूछा जा सकता है इसमें तो देखो activity में और कुछ नहीं पूछेगा diagram number 6 666666 अब आगे कोई diagram नहीं है हाँ एक diagram आता है page number 44 पर तो page number 44 में जो आपको diagram आ रहा है उस diagram में आपको बोला गया है कि पहले वहाँ पे boiled water है और oil है mix second test tube में salt solution है तीसरी वाली test tube में सिव हवा है चौथी वाली में हवा और enhydrous calcium chloride है अब ये enhydrous calcium chloride क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए जब आप market से कोई समान खरीडने जाते हो specially plastic वागेरा का समान या bag खरीदते हो water bottles खरीदते हो तो देखना है छोटी सी पुडिया उस bottle के अंदर उस bag के अंदर डल कर आती है क्यों होती ही वो छोटी सी पुडिया क्योंकि जब भी कोई customer उस particular चीज को open करके देखे तो जो opening के दौरान जो moisture अंदर चला जाता है उस particular product के अंदर पानी water vapors जो चले जाते है उससे product damage हो सकता है गंदी सी बद्बू आ सकती है तो उसके अंदर क्या होता है calcium chloride डला होता है यह calcium chloride पता है क्या करता है जितना भी moisture होता है इस moisture को यह absorb कर लेता है तुम सभी ने वो छोटी सी पुडिया कभी न कभी कोई न कोई product है वक्त जरूर देखी होगी तो यह moisture absorb करने का काम करता है तो पहली टेस्ट्यूब उपर से देखो हमने इस test tube को बंद भी रखा है यानि कि और कोई moisture अंदर test tube के नहीं आ सकता यानि कि basically test tube number 4 में किसी भी प्रकार का कोई भी moisture नहीं है ठीक है क्या यह समझ में आ रहा है पेपर में यही चारो test tube मैंने आपको दे दी ड्रॉइं और आपसे question पूछा question number 1 सबसे मैंने पहले पूछा यहाँ पर यह सारी test tube में से सबसे पहले rusting का order बताओ rusting का order बताओ यानि कि सबसे तेजी से rusting कहा होगी यह मैंने पूछ लिया तो देखो मैं आपको कल बता चुकी हूँ rusting के लिए जो essential चीज होती है वो होती है air और water air water अगर नहीं हुई तो ऐसे case में rusting नहीं होगी अगर air water के साथ salt का solution हुआ salt हुआ तो rusting एकनम super fast speed में होगी तो देखो यह जो तीनो test tubes हैं यह तीनो test tubes आपकी open है इसका मतलब इन सभी के अंदर air भी जा रही होगी इन सभी के अंदर water भी जा रहा होगा moisture वगेरा सब होगा तो जो test tube number 2 है उसमें rusting सबसे तेज होगी क्योंकि उसके पास air भी है moisture भी है salt भी है ठीक है salt भी है सबसे तेज उसमें होगी ठीक है अच्छा ठीक है ठीक है test tube number 1 में क्या है oil है oil वो भी boiled water है और test tube number 4 तो पूरी close है plus मैंने तुमको बता के रखा है कि वहाँ moisture भी नहीं है मतलब air अंदर जानी सकती क्योंकि test tube close है जो moisture test tube के अंदर पहले से होता वो calcium chloride वाली चीज हमने क्योंकि लगा दिये इसकी वज़ा से वो moisture भी मौजूद नहीं है plus salt का solution भी नहीं है मतलब test tube number 4 को पूरी तरीके से protect किया गया है किस चीज से ताकि उसमें rusting ना हो तो सबसे least rusting कहां पे होगी test tube number 4 में होगी अच्छा test tube number 1 और test tube number 3 इन दोनों में से आपको क्या हो सकता है confusion हो सकता है तो अब test tube number 1 में जादा होगा कि test tube number 3 में जादा होगा तो देखो हम लोग rusting से बचाने के लिए जो भी हमारे लोहे या कोई दूसरे products होते हैं metals के उनको paint करते हैं या फिर दूसरी techniques यूज करते हैं कौन सी दूसरी technique यूज करते हैं metals और non-metals वाले chapter में पढ़ेंगे but paint is the most common technique that we use in order to prevent an object from rusting तो इसका मतलब paint भी तो एक प्रकार का oil है तो अगर oil है तो तुम तो जानते हो कि oil पानी के उपर एक layer मना देता है जिसकी वज़ा से जो air होती है वो air उस oil की layer को cross नहीं कर पाती ठीक है और अगर वो उसको cross नहीं कर पाती है तो नीचे जो कीला आपने रखा है उस कीले को पानी मिल रहा है क्या air मिल रही है air नहीं मिल रही क्या उसको salt solution मिल रहा है salt solution भी नहीं मिल रहा तो इसलिए उसमें कम rusting होगी as compared to as compared to third one क्योंकि third वाले को air भी मिल रही है और moisture भी मिल रहा है तो इस तरीके से आपका पहला question पता है क्या create हो जाएगा arrange following four test tube according to their rusting की सबसे decreasing increasing जो भी question ने बोले तो आपको इस तरीके से arrange करना है फिर उसके बाद question number आपसे two पूछेगा define rusting इस तरीके से पूछ लेगा तो मैंने तुम्हें जो भी rusting की definition लिखवाई हो वो definition या चाप देना question number three तुमसे यह पूछ लेगा कि why आपकी जो rusting है ठीक है ने ने यह पूछ लेगा कि explain which test tube will show least rusting तो फिर आप लिखना कि fourth test tube will show least rusting because the test tube is closed because sorry because test tube is closed hence no air or moisture can enter the test tube and also it contains anhydrous calcium chloride which will absorb all the moisture present in test tube therefore यहाँ पे test tube number four में rusting least होगे फिर उसके लावा तुमसे question number four में यह पूछ लेगा कि explain which test tube will show maximum rusting कि इस test tube में maximum आपको rusting है इसको explain करो तो वहाँ लिखना test tube number one will sorry test tube number two will show maximum rusting reason क्या दोगे because test tube is open so that air and moisture can easily enter into the test tube also it contains salt solution so therefore rusting will be faster in test tube number two question number five में तुमसे पूछ लेगा formula of rust तो formula of rust में अल्रेडी कल की क्लास में आपको वह लिखना होगा question number six में आपको यह पूछ लेगा कि what are the factors आपको क्या लगता है कि कौन कौन से factors है on which rusting depends तो आपको लिखना पड़ेगा rusting depends on three factors पहला आपका air दूसरा water तीसरा वो आपको बोलेगा salt solution इस तरीके की चीज़े तो टोटल इस चाप्टर से कितने diagram based question create किये जा सकते है छे क्योंकि उसके बाद diagram खतम होते हैं हाँ एक और diagram based question create किया जा सकता है दिवो यह है लेकिन यह खुद क्योंकि exercise का party है तो मैं इसको अलग से नहीं करा रही हूं चुकि exercise में है तो हम लोग definitely notes copy में तो इस कीज़ को लिखेंगे लिखेंगे है ना बट्टिस अब हम लोगों की बाकी रह जाती है यह exercise की marking exercise की marking में मैं अगर बात करूँ तो प्रिवेंट रस्टिंग a layer of dash metal is applied on iron sheet a layer of copper metal यह zinc metal भी हम apply कर सकते खहर जो भी है जब मैं textbook की marking कर वहूंगी तब मैं यह mcq भी तुमको बता दूँगी साथी साथ में in answers को कितना लिखना है क्या लिखना है मैं यह भी बता दूँगी डाइजेस से हुबहु कॉपी मत करो तुम कोई भी डाइजेस यूज करते हो ना उसमें चीज़े या तो बहुत शॉट में होती है या तो बहुत चीज़े यह जो scientific reasons है इन scientific reasons का मैं PDF सीदा सीदा गुरुप में share करूँगी वो मेरे द्वारा लिखे हो है scientific reasons होंगे तुम्हें वैसे का वैसी अपनी notes copy में लिखना है question number 5 का PDF में गुरुप में share करूँगी ठीक है अच्छा question number 1 तुम्हारा हूंवा के यह तुम्हें करना है question number 3 मुझे share करने की जरुवत नहीं है क्योंकि जब मैं chapter की marking में करवा रही थी तब मैं already endothermic की marking, combination की marking, balance की marking, displacement की marking करवा चुके हूँ explain बोल रहा है मतलब आपको basically define करना है और एक example लिखना है खतम तो क्या तुमें नहीं लगता हम यह सारे define with one example लिख चुके हैं तो इस question को वापर से लिखने की जरुवरत नहीं है तुम चाहो तो वापस से लिख सकते हो अच्छे काम करो वापस से लिखो कम से कम वापस से लिखोगे तो चीजे learn होंगी heading डालना copy के उपर exercise और जैसा जैसा school में notes copy बनाते हो न सिर्फ exercise वाली अब exercise की notes copy बनाऊंगी जो marking उस वक करवाई थी वही सेम लिखोगे बढ़ सिफ चार लोगों की ये question number 4 और question number 5 ये मैं भेजूँगी group में ये question number 1 तुम्हारा काम है question number 6, question number 7, question number 8, question number 9 ये हम लोग already कर चुके है ठीक है? अच्छा question number 8 नहीं किया है तो ये तुम आच करोगे और ये रटवाया नहीं है ये तुम लोगों को पहले सिखाया है उसके माद तुम से ही करवाया है इसका मतलब ये जो exercises के पीछे के जो सवाल होते है numerical या chemistry type के ये कोई रटने वाले सवाल नहीं होते है आप इनको conceptually break कर सकते हो इनको conceptually solve कर सकते हो तो अगर प्रॉपर दरीके से सिखाया जाए तो question number two में आते है question में question number two मुझे तुमें पूरा mark करके देना होगा ठीक है तो मैं देखती हूँ question number two question number four और question number five इन तीनों का एक marking का में एक video ही बना लेती हूँ best है उस video में जैसा जैसा लिखाया गया होगा वैसा वैसा तुम्हें अपनी notes copy में लिखना है ना कम ना जाना exactly उतना और कल हम लोग इस चीज की marking करेंगे और कल exercise की marking करके ये chapter हमारा officially close हुज जाएगा ठीक है इसके बाद फिर हम लोग आगे next chapter science two अगेरा का या फिर देखने आगे